नमस्कार, आपका हमारे YouTube Channel पर हार्दिक स्वागत है। मैं पिछले 21 सालों से palmistry भी पढ़ा रहा हूँ और जो नए नए स्टूडेंट्स होते हैं उनको हम जो सबसे पहली बुक रिकमेंड करते हैं वो है विलियम जी बैनम की लिखी हुई the laws of scientific hand reading. ये समझ लीजिए ये palmistry का बृहद पराशर होरा शास्त्र है। ये विलियम जी बैनम खुद ही डॉक्टर थे और इन्होंने बहुत साइंटिफिक मैनर में, बहुत लॉजिकली ये बुक लिखी है। और इस बुक में हम देखते हैं कि life line, हेडलाइन है मस्तिष्क रेखा, हार्ट लाइन है हृदय रेखा, सूर्य रेखा है, बुध रेखा है, इवन विवाह रेखा, सभी पर जो टाइमिंग किया हुआ है वो 70 साल तक का है बस। तो स्टूडेंट्स पूछते हैं बार बार कि सर ये 70 साल तक ही क्यों, लोग तो बहुत आगे तक जीते हैं, फिर उसके बाद क्या करें? तो कोई भी टाइम इसका मतलब तो सही तो दिया नहीं हुआ इन बुक्स में। बाकी बुक्स में भी लगभग ऐसा ही है, किसी में ज़्यादा से ज़्यादा 80 साल तक दे रखा है। तो ये सब बातें समझने के लिए, इसका गहरा आधार बेस समझने के लिए हम पहले एक श्लोक लेते हैं महाभारत के वन पर्व से। इसमें कहा है, यावत सप्तति वर्षाणि भवन्ति एते ग्रहा नृणाम अतः परम देहिनाम तु ग्रह तुल्यो भवेत ज्वरः। इसका अर्थ, जब तक 70 वर्ष की अवस्था पूरी होती है तब तक ही ये ग्रह मनुष्यों को सताते हैं। उसके बाद तो सभी देहधारियों को ज्वर आदि रोग ही ग्रहों के समान सताने लगते हैं। आदि का मतलब स्टार्टिंग विद, मतलब ज्वर तो मिनिमम है, नीचे से नीचे, तो बुखार खांसी जुकाम से शुरू करके 70 साल के बाद असली प्रॉब्लम क्या है? बीमारी। ग्रहों से कुछ लेना देना नहीं है। ग्रह का मतलब ही क्या होता है? पकड़ना, ग्रहण, पकड़ना। राहु केतु सूर्य चंद्रमा को पकड़ लेते हैं, ग्रहण हो गया जी। पुरुष ने स्त्री का हाथ पकड़ लिया, विवाह कर लिया, पाणी ग्रहण हो गया, मतलब पकड़ना। तो ग्रह वो हैं जो हमारे शरीर, मन, आत्मा पर, हमारी रोजी रोटी पर, हमारी एजुकेशन पर, हमारी रिलेशनशिप्स पर, सब पर असर डालते हैं। लेकिन 70 साल के बाद महाभारत में क्या कहा है, केवल बीमारियां ही रह जाती हैं बस। ग्रह क्या करेंगे? बीमारियों से पहले निजात पा लो। तो थोड़ा और बताता हूं मैं इस बारे में। 70 साल की आप समझिए एवरेज टाइमिंग है इस वक्त लाइफ एक्सपेक्टेंसी इंडिया में। मज़ेदार चीज़ देखिए, कब महाभारत हुई और आज भी लाइफ एक्सपेक्टेंसी लगभग 70 साल है। स्त्रियों की 2-3 साल ज़्यादा है पुरुषों से। जो हमारे यहाँ 120 साल की विंशोत्तरी दशा ली जाती है, 9 ग्रहों की अपनी अपनी सबकी दशाएं हैं, जिस तरह केतु की 7 साल, फिर शुक्र की आती है 20 साल, इस तरह से है, क्रम भी है उनका, अलग अलग उनका टाइम पीरियड है। ये एक हिसाब से देखा जाए कामयाब नहीं है, 70 साल लाइफ एक्सपेक्टेंसी है जनरली।
और ये कहा जाता है कर्म सिद्धांत में जहाँ विंशोत्तरी दशा खत्म हो गई, मान लो किसी की सूर्य की दशा थी और वो आधी ही खत्म हुई, तो ये माना जाता जब वो नया जन्म लेगा तो वहीं से शुरू होगी उसकी दशा। जो आधी भोगी नहीं थे ना, भुक्त हो गई आधी और भोग्य है अभी, वो आधी वहीं से शुरू होगी। तो पहले वो सूर्य की दशा पूरी करेगा, फिर चंद्रमा की दशा आएगी, इस तरह से होगा। भगवान कृष्ण का देखिए 126 साल जिए कहा जाता है। 126 साल मतलब एक विंशोत्तरी दशा साइकिल तो पूरा ही हो गया, फिर नया चल पड़ा होगा। तो एक जो लाल किताब में मुझे तो लगता है जो 35 साल का चक्कर है, 35 साल का मतलब 70 साल में दो चक्कर पूरे हो गए। और फिर एक योगिनी दशा है, 8 प्रकार की दशाएं होती हैं उसमें, उसका कुल पीरियड 36 साल है, 36 दूनी 72। अब देखो ये ज़्यादा लॉजिकल बैठ रही हैं। 70 साल की उम्र में क्या होता है आदमी के साथ में, मैंने नेट सर्च किया तो मैंने देखा उसमें बताया गया है कि ब्रेन हमारा श्रिंक हो जाता है, सिकुड़ जाता है दिमाग। जो सिग्नल भेज रहा था ना वो पूरे शरीर में, वो मंद पड़ जाते हैं, धीमे पड़ जाते हैं। हमारे दिल की जो दीवारें हैं वो सख्त हो जाती हैं, वाल्व हैं वो सख्त हो जाते हैं, और जो पूरे शरीर में रक्त का प्रवाह है वो उतना अच्छे से नहीं हो पाता। रिंकल पड़ जाते हैं, झुर्रियाँ पड़ जाती हैं, नील पड़ जाते हैं स्किन पर, आदमी को पसीना कम आता है, स्किन जो है ड्राई हो जाती है, पेपर जैसी हो जाती है, बिल्कुल ही कागज़ जैसी। और स्किन पर रैशेज हैं, कटना छिलना, पाचन तंत्र मंद पड़ जाता है, ऑस्टियोपोरोसिस बीमारी हो सकती है, मतलब हड्डियाँ भुरभुरी हो जाती हैं, मसल है, मांसपेशियाँ कमज़ोर हो जाती हैं, और जो जोड़ों को, हड्डियों को इन मांसपेशियों से जोड़ने वाले टेंडन्स हैं वो स्टिफ हो जाते हैं, सख्त हो जाते हैं, और इससे क्या हमारी स्ट्रेंथ, फ्लेक्सिबिलिटी कम हो जाती है, व्यक्ति की हाइट कम हो जाती है क्योंकि बैकबोन की हड्डियां वो घिस जाती हैं। इंसोम्निया हो सकता है, बेवक्त नींद आ सकती है, गहरी नींद नहीं आती, बॉडी का डिफेंस सिस्टम, इम्यूनिटी कमज़ोर हो जाती है, जल्दी आदमी बीमार पड़ सकता है, वैक्सीन काम नहीं करती, स्टोमक की जो लाइनिंग है ना वो कमज़ोर हो जाती है, जिससे अल्सर हो सकते हैं, कॉन्स्टिपेशन हो जाती है, सबसे बड़ी प्रॉब्लम तो कब्जी, स्टूल पास नहीं कर पाते। और इवन जो यूरिनरी ट्रैक्ट है, पेशाब आना है, उसके मसल कमज़ोर हो जाते हैं, मूत्रेंद्रिय के मांसपेशियां वो कमज़ोर हो जाती हैं। तो पुरुषों में प्रोस्टेट ट्रबल हो जाती है और स्त्रियों में यूरिन लीक करने की प्रॉब्लम आम बात है इस उम्र में। सेक्सुअलिटी के मामले में भी देखिए वेजाइनल ड्राइनेस हो जाती है, योनि का सूखापन, पुरुषों में लिंग की उत्तेजना की समस्या हो जाती है, स्तंभन दोष, आँखों के मसल कमज़ोर हो जाते हैं, सुनना कम हो जाता है। अब आपने देखा सत्तर साल की उम्र में क्या हाल होता है। जो जीरो से बारह की उम्र में होता है ना बच्चों के लिए बालारिष्ट योग, केवल शरीर देखा जाता है उस वक्त उनका कि भाई जिएगा या नहीं जिएगा, उसका स्वास्थ्य सही रहे बस, उसको संस्कार डालो बस। और बुढ़ापे में भी वही हाल है, बुढ़ापे में शरीर जवाब दे रहा है। तो अच्छे डॉक्टर क्या कहते हैं कि अगर आप इस उम्र में ढंग से खा पी लो, वो हजम हो जाए और सुबह आप टॉयलेट जाए और आराम से स्टूल पास हो जाए और रात में नींद आ जाए, तो समझो आप बहुत बढ़िया ज़िंदगी जी रहे हो सत्तर साल की उम्र में। और अगर इससे ज़्यादा भी आप काम कर रहे हो, यू आर वेरी लकी. अब आप देखिए palmistry में अब आप समझ गए क्यों सत्तर साल तक बताई गई है, क्यों सत्तर साल तक डिवीज़न किया गया है लाइनों का। मतलब सत्तर साल के बाद केवल हेल्थ देखनी है, और हेल्थ देखने के लिए फिर life line देखो, मार्स लाइन देखो, हाथ का कलर कैसा है, माउंट्स, उनमें स्ट्रेंथ कितनी है, उनकी कंसिस्टेंसी, वो चीज़ें देखी जाती हैं। और पिचहत्तर साल की उम्र में तो संन्यास हो जाता है, संन्यास कहा गया। धन्यवाद, आप सभी प्रसन्न रहें।